नमस्कार दोस्तों, छप्पन इंच के सीने वाले विश्वगुरु महामना प्रधानमंत्री मोदी संसद में मणिपुर के मुद्दे पर बयान देना नहीं चाहते और विपक्षी दलों का यह मोर्चा प्रधानमंत्री के बयान के पहले संसद को चलने देना नहीं चाहता। कल राज्यसभा के सांसद sanjay singh को पूरे सत्र के लिए सस्पेंड कर दिया गया। आरोप यह लगाया गया कि sanjay singh ने सदन के नियमों की अवहेलना की। sanjay singh का कहना है कि वो सदन में चर्चा कराना चाहते थे और 267 रूल के तहत दो दर्जन सांसदों ने संसद में चर्चा के लिए अर्जी लगाई थी। सभापति सुन नहीं रहे थे, सत्ता पक्ष इसके लिए तैयार नहीं था और सत्ता पक्ष की तरफ से पीयूष गोयल ने कहा कि sanjay singh को संसद के पूरे सत्र के लिए सस्पेंड किया जाए। तुरंत सभापति ने सस्पेंड कर दिया। नतीजा यह हुआ कि रात भर sanjay singh और उस 26 दलों के मोर्चे के बहुत से सांसद, जो अभी नवगठित मोर्चा है, संसद परिसर में बैठे रहे, नारेबाजी भी करते रहे। इमरान प्रताप गढ़ी जो कांग्रेस के सांसद हैं, राज्यसभा सदस्य, वो अपनी शायरी के जरिए मणिपुर की आवाज देश के कानों में पहुंचाने की कोशिश करते रहे और लगातार सांसदों के जत्थे आते और जाते रहे। पूरी रात संसद परिसर में गांधी की मूर्ति के सामने गुजरी है। आज सुबह हुई है, उसकी भी तस्वीर आई है, वो भी आपको दिखाऊंगा। आज भी संसद में विपक्षी दलों का यही तेवर रहेगा। लेकिन क्या प्रधानमंत्री मोदी संसद में बयान देंगे और क्या ये विपक्षी मोर्चे के सांसद amit shah के उस प्रस्ताव पर मानेंगे कि मैं चर्चा के लिए तैयार हूं? विपक्षी दलों का कहना है कि हम तो प्रधानमंत्री से सुनना चाहते हैं, ये amit shah बीच में आकर रेस्क्यू करने के लिए क्यों आए? amit shah से तो मीटिंगें पहले भी हुई, नतीजा कुछ नहीं निकला। लेकिन अब रात भर जो हुआ है इस वीडियो में आपको दिखाऊंगा। और जरा सोचिए कि विश्वगुरु प्रधानमंत्री मोदी, जिसे, जिस संसद को लोकतंत्र का मंदिर कहते हैं और वो नया मंदिर बनाकर नए पुजारी के तौर पर खुद को स्थापित करना चाहते हैं, इस संसद से कुछ कदम दूर नई संसद भी बन गई है। लेकिन उस संसद में जहां प्रधानमंत्री मोदी को मणिपुर पर बयान देना चाहिए, वहां बच क्यों रहे? रात भर क्या हुआ है नीचे आप देख रहे हैं, रात भर डटे INDIA वाले, INDIA 26 दलों का वो मोर्चा। पहले सुनिए रात भर की कहानी क्या हुआ है और उसके बाद आखिर में गौहर रजा साहब की एक शायरी, एक शेर सुनाऊंगा जो मणिपुर पर है, आपके दिल को छू जाएगा, आप बेचैन हो सकते हैं, आपकी चेतना पर उसका असर पड़ सकता है। आखिर में देखिए रात भर क्या हुआ।
सदाएँ सुनो, मैं मणिपुर हूँ, मेरी सदाएँ सुनो।
इमरान प्रतापगढ़ी हैं, sanjay singh हैं, बहुत सारे सांसद हैं जो रात में ऐसे ही बैठे रहे। सबके हाथ में एक कार्ड है, प्लेकार्ड, INDIA फॉर मणिपुर, और ये सब प्रधानमंत्री मोदी का संसद में बयान सुनना चाहते हैं, चाहते हैं कि प्रधानमंत्री मोदी संसद के फ्लोर पर आए और बयान दें।
दर्द कितना किसे अब सुनाए सुनो, जख्म जाकर कहाँ अब दिखाएँ सुनो।
इसी तरह से रात भर यहां ये बैठे रहे।
रो
अब मैं सुनाता हूं कि इमरान प्रतापगढ़ी ने कल क्या सुनाया वहां बैठकर, और इमरान प्रतापगढ़ी के की इस कविता कहें शेर, उसमें क्या आवाज आती है, वो कहां तक पहुंचना चाहते हैं, सुनिए।
सदाएँ सुनो, मैं मणिपुर हूँ, मेरी सदाएँ सुनो। के सब्ज वादी मेरी इन दिनों जर्द है, सब्ज मतलब हरी वादी, सब्ज वादी मेरी इन दिनों जर्द है, क्या बताऊं मेरा कौन हमदर्द है। जिन पहाड़ों पे था नाज मुझको कभी, उन पहाड़ों से ऊंचा मेरा दर्द है। आ गई हैं हजारों बलाएं सुनो, मैं मणिपुर हूँ, मेरी सदाएं सुनो।
इमरान अपनी शायरी के लिए जाने जाते हैं, राज्यसभा सदस्य हैं, वो यही गा रहे थे वहां बैठकर, पीछे गांधी की मूर्ति है, मैं मणिपुर हूं मेरी सदाएं सुनो। और बहुत सारे विपक्षी सांसद रात भर वहां लगातार लगातार आते रहे।
के सब्ज वादी मेरी इन दिनों जर्द है, सब्ज मतलब हरी वादी, सब्ज वादी मेरी इन दिनों जर्द है, क्या बताऊं मेरा कौन हमदर्द है। जिन पहाड़ों पे था नाज मुझको कभी, उन पहाड़ों से ऊंचा मेरा दर्द है।
यही तो यह सांसद कहना चाहते हैं कि मणिपुर के दर्द को प्रधानमंत्री मोदी ने अगर महसूस किया होता तो बयासी तिरासी दिन हो चुके मणिपुर में ऐसी हिंसा नहीं होती। मणिपुर के दर्द को अगर प्रधानमंत्री ने महसूस किया होता तो प्रधानमंत्री मोदी अठहत्तर दिनों तक चुप्पी नहीं साधे होते। मणिपुर के दर्द को अगर प्रधानमंत्री मोदी ने महसूस किया होता तो मणिपुर में हिंसा शुरू होते ही प्रधानमंत्री खुद जाते। मणिपुर के दर्द को प्रधानमंत्री मोदी ने महसूस किया होता तो मणिपुर का वो नाकारा मुख्यमंत्री जिस पर आरोप है कि एक जाति विशेष या एक पक्ष के प्रति वो उनका रवैया लचीला है, दूसरे पक्ष के प्रति उनका रवैया कुछ और है। कुकी और Meitei के विवाद में एक पक्ष के साथ मुख्यमंत्री पर खड़े होने का आरोप है। तो अगर प्रधानमंत्री मोदी मणिपुर के प्रति संवेदनशील होते तो आज यह स्थिति नहीं होती कि विपक्षी दलों का मोर्चा कहता कि प्रधानमंत्री मोदी संसद में आए, अपना पक्ष रखें, बयान दें, और प्रधानमंत्री मोदी बयान देने से बचते। पहले दिन आपने देखा होगा कि संसद सत्र शुरू जिस दिन हुआ उस दिन आए प्रधानमंत्री, चंद सेकंड के लिए कुछ कहा और चले गए। यह तस्वीर सुबह की है जब sanjay singh ने पूरी रात वहां गुजारी है। इनके साथ कुछ और वहां सांसद थे जो लगातार आते जाते रहे। बड़ी बात यह है कि ये 26 दलों का मोर्चा एकजुट होकर पूरी ताकत के साथ एक साथ एक सुर में प्रधानमंत्री मोदी से बयान की बात कर रहा है और मणिपुर के मुद्दे पर सरकार के प्रति हमलावर है। और ये नया मोर्चा है जिसका नाम INDIA है, और ये INDIA वाले रात भर डटे रह गए। और यही प्रधानमंत्री मोदी की चिंता है कि कहीं ऐसी स्थिति ना आए कि जो sanjay singh अडानी के मुद्दे पर जब संसद में प्रधानमंत्री मोदी का घेराव हो रहा था, प्रधानमंत्री मोदी राज्यसभा में भाषण देने आए थे, तो जो sanjay singh लगातार उन बहुत सारे सांसदों के साथ नारे लगाते रह गए थे, मोदी अडानी भाई भाई, मोदी अडानी भाई भाई, प्रधानमंत्री की आवाज के बीच उन नारों की गूंज उस माइक में, वो दर्जनों माइक में दर्ज हो रही थी जो संसद टीवी का माइक था, और प्रधानमंत्री बार-बार असहज हो रहे थे। और तभी तो प्रधानमंत्री मोदी ने कहा था एक अकेला सब पर भारी, और ये सब लोग ईडी और उसके, उसकी वजह से एकजुट हो गए। तो उन्हें लगता है कहीं ऐसी स्थिति ना आ जाए कि संसद में पहुंचे और फिर उनकी ऐसी घेराबंदी हो जाए या वो बोले तो उस समय को ऐसी स्थिति आ जाए, तो बचना चाहते हैं प्रधानमंत्री। लेकिन सवाल ये उठता है, क्या लोकतंत्र को मंदिर कहने वाला प्रधानमंत्री लोकतंत्र में, लोकतंत्र के मंदिर में आकर अपना पक्ष देश के सामने नहीं रखेगा? सुबह का, अ, की तस्वीर है, sanjay singh ने सुबह ट्वीट किया, हर रात की सुबह होती है संसद का परिसर, बापू की प्रतिमा, मणिपुर को न्याय दो। और ऐसी रात इन्होंने गुजारी है गांधी प्रतिमा के सामने। नीचे आप चादर दरी बिछा हुआ दे, बिछी हुई देख रहे हैं, चादर बिछी है और यहाँ बहुत सारे लोग थे। और ये sanjay singh का बयान है जो इन्होंने रात में Twitter पर जारी किया।
जय हिंद साथियों, इस वक्त मैं संसद के परिसर में हूँ और राष्ट्रपिता महात्मा गांधी जी की प्रतिमा के सामने हम लोगों का धरना जारी है। आज आपको पता होगा कि मुझे पार्लियामेंट से सस्पेंड कर दिया गया और सस्पेंड करने की वजह सिर्फ इतनी थी कि मैंने प्रधानमंत्री जी से कहा कि आप मणिपुर की हिंसा पर आकर जवाब दीजिए और इस मांग को लेकर तीन दिनों से हम लोग 267 का नोटिस दे रहे थे। आज 27 लोगों ने 267 का नोटिस दिया था। सरकार से हमारी मांग थी कि प्रधानमंत्री जी मणिपुर की हिंसा पर जवाब दें। मणिपुर की जो तस्वीरें आई, जो वीडियो आए पिछले दिनों, वो हृदय विदारक, मन को विचलित करने वाले। अगर कोई भी संवेदनशील व्यक्ति होगा तो उसको रात में नींद नहीं आएगी। और जब ये बयान मैंने सुना।
एक बात कही, कोई भी संवेदनशील आदमी होगा तो रात में नींद नहीं आएगी। क्या प्रधानमंत्री मोदी 78 रातों तक आराम से सोते रहे? प्रधानमंत्री मोदी देश दुनिया की सैर करते रहे, लगातार विदेशों में जो बाइडेन के साथ डिनर करते रहे, मिस्र में जाकर, इजिप्ट में जाकर पिरामिड देखते रहे, मिडिल ईस्ट गए, चुनावी भाषण दिए, एमपी से लेकर तेलंगाना तक गए, बड़ी बड़ी बातें करते रहे, तस्वीरों में कैद होते रहे, सब कुछ करते रहे। सारे इवेंट प्रधानमंत्री मोदी के बहुत गाजे बाजे के साथ होते रहे। नहीं गए तो मणिपुर, नहीं बोले तो मणिपुर पर। और अब मजबूरी तब है जब देश के सामने वो तस्वीरें आ गई जिन तस्वीरों को छिपाया गया था। महिलाओं का वो वीडियो जिनके साथ बर्बरता हुई, जिन्हें नग्न अवस्था में सड़क पर घुमाया गया, गैंगरेप हुआ, जिसके परिजनों को, भाई और पिता को मार दिया गया। और एक नहीं, ऐसी दर्जनों घटनाओं की खबरें, जानकारियां जब आई, सुप्रीम कोर्ट तक ने जब तेवर दिखाए सीजेआई ने, और प्रधानमंत्री की चुप्पी तो टूटी, लेकिन वो चुप्पी चंद सेकंड की थी। संसद परिसर में औपचारिकता थी। सांसदों का कहना, आइए सदन में, फ्लोर ऑफ द हाउस पर बोलिए, क्योंकि देश को जानने का हक है कि आपका पक्ष क्या है। लेकिन प्रधानमंत्री मोदी की तरफ से अमित शाह आ गए। अमित शाह कह रहे मैं चर्चा के लिए तैयार हूं, कर लो चर्चा, भाग क्यों रहे हो भाई? अमित शाह तो पहले भी गए थे, ऑल पार्टी मीटिंग भी की, वीरेंद्र सिंह से भी मिले, अभी भी सुना चीफ मिनिस्टर से मीटिंग हुई, तो रुकी क्या वहां हिंसा, कंट्रोल हुई क्या स्थिति? अभी तीन दिन के, के भीतर भी जो वहां मणिपुर से फायरिंग की तस्वीरें, हिंसा की तस्वीरें लगा, लगातार आ रही है। तो ये तो इनका हक है। देश ने वोट मोदी के नाम दिया है, अच्छे दिन के वादे मोदी ने किए थे। मणिपुर को 25 साल में हम क्या से क्या बना देंगे, मोदी ने कहा था। मणिपुर में चुनावी भाषणों में प्रधानमंत्री मोदी ने कहा था कि बीजेपी को वोट दो, ये वोट 25 साल तक मणिपुर के भविष्य को बनाने के लिए है। प्रधानमंत्री मोदी ने कहा था कि डबल इंजन की सरकार बनेगी, मणिपुर की तस्वीर बदलेगी, किस्मत बदलेगी। प्रधानमंत्री मोदी ने कहा था कि मणिपुर में जब कांग्रेस की सरकार थी तो मणिपुर बर्बाद था, हमें वोट दो और हम मणिपुर की तस्वीर बदलेंगे। अब मणिपुर में अगर यह बुरा हाल है जिसके बयासी दिन हो गए, तो प्रधानमंत्री मोदी को संसद में आकर बताना चाहिए कि क्यों कंट्रोल नहीं कर पा रहे हैं, क्यों चुप हैं, क्यों ऐसी स्थिति, यही तो कह रहे हैं। लेकिन आए तो सही। यह तस्वीर है रात की, चूंकि रात का जिक्र किया, रात भर ये डटे रहे। बहुत सारे सांसद जो उस इंडिया नाम के मोर्चे के हैं वो आते रहे, जरा इनको भी सुनिए। और आखिर में जैसा कि मैंने कहा, गौहर रजा साहब जो साइंटिस्ट हैं पेशे से, लेकिन शायर है, बहुत संजीदा। उन्होंने मणिपुर पर कुछ लिखा है, गाया है, सुनना जरूरी है। पहले इसको सुनिए।
वीरों की ये गाठ आई, कायर के नहीं कायर का नहीं काम, सर पर बाँध कफन जो निकले।
जिस तरीके से sanjay singh जी को आज पूरे सत्र के लिए निलंबित किया गया, मैंने अपने लंबे पॉलिटिकल कैरियर में आज तक इस तरह का कोई कार्य चेयर से होते नहीं देखा। sanjay singh केवल चेयर से ये पूछने गए थे कि मेरे नोटिस का क्या हुआ और तब तक इनको निलंबित कर दिया। पूरे।
रामगोपाल यादव ने कहा कि पूरे पॉलिटिकल करियर में इस तरह की स्थिति नहीं देखी कि कोई सांसद चेयर के पास जाए कि मेरे नोटिस का क्या हुआ और पूरे सत्र के लिए निलंबित, निलंबित कर दिया जाए। मतलब यह है कि तय किया गया कि इन्हें बाहर करो, ऐसे लोगों को बाहर करो जो संसद में नारे लगाएँगे। कभी प्रधानमंत्री आए संसद में, सदन में, राज्यसभा में, तो उनके लिए अप्रिय स्थिति न हो जाए। तो इसलिए हुक्मरान ने हुक्म दिया कि ऐसे लोगों को सदन से बाहर करो, बाहर करने का रास्ता तलाशो जो हुक्मरान के लिए संसद में अप्रिय स्थिति पैदा कर सकता है। यही रामगोपाल यादव कह रहे हैं और बहुत सारे लोग जो वहां गए
हमारे बीच में टीआरएस के राज्यसभा में नेता केशव राव जी हैं और लोकसभा के नेता नागेश्वर जी हैं।
टीआरएस की,
मैं पहले केशव राव जी से चाहूँगा कि वो आज।
ये टीआरएस की तरफ से जो समर्थन मिला, ये संजय राउत है।
जहाँ हम आज खड़े हैं, ये देश के डेमोक्रेसी, लोकतंत्र की सबसे बड़ी पंचायत है। ये सामने एक बड़ा इतिहास खड़ा है और हमारे पीछे जो नया संसद भवन बना है, मोदी जी ने बनाया है, उसका उद्घाटन किया है, वो मोदी जी का नया इतिहास है लोकतंत्र का। लेकिन क्या सचमुच ये नई नई इमारतें बनाकर आप लोकतंत्र की रक्षा कर पा रहे हो? अगर आप लोक
यही सवाल है कि सिर्फ संसद बना देना, नई इमारत बना देना, बीस हजार करोड़ में सेंट्रल विस्टा बना देना, क्या उससे लोकतंत्र की हिफाजत होगी? क्या लोकतंत्र की बुनियाद उससे मजबूत होगी जि-, जिस, जिससे सिर्फ इमारतों की पहचान हो? क्या मजबूत इमारत बना देने से, नई इमारत बना देने से लोकतंत्र की बुनियाद मजबूत होगी? लोकतंत्र की बुनियाद मजबूत तब होगी जब ऐसी आवाजें संसद के भीतर गूंजे और इन आवाजों पर जवाब प्रधानमंत्री दें। प्रधानमंत्री जो जवाब दे उस पर फिर चर्चा हो, उस पर बात हो, उनसे सवाल हो, क्योंकि लोकतंत्र की पहचान लोक और तंत्र दोनों से है, तंत्र प्रधानमंत्री के पास है और उस तंत्र के आधार पर वो मानते हैं कि जो उनसे असहमत है वो संसद से बाहर भी जा सकता है। Rahul Gandhi का हश्र आप देख चुके हैं sanjay singh का। बहरहाल तो ये है। अब मैं सिर्फ ये कि आज क्या होगा बहुत अहम है। संसद में जो विपक्षी दलों की मोर्चेबंदी है, क्या सरकार, जो सरकार बार बार कर रही है, राजनीति कर रहे हैं विपक्षी दल, मैंने कल के वीडियो में दो बार बताया है कि यही बीजेपी 2009 से 2014 के बीच, 2004 से 2009 के बीच कई ऐसी मिसालें हैं जब संसद नहीं चलने देती थी 10-10 दिन 20-20 दिन तक। यही बीजेपी तब कहती थी, अरुण जेटली जैसे लोग कहते थे संसद का कभी नहीं चलना, संसद को रोकना, संसद को नहीं चलने देना भी स्वस्थ लोकतंत्र की निशानी है। लेकिन आज जब सांसद चाह रहे हैं कि संसद में प्रधानमंत्री अगर नहीं बयान देंगे तो हम संसद नहीं चलने देंगे, या संसद में चर्चा करने की मांग कर रहे हैं, तो इन पर तमाम तरह के आरोप विपक्ष पर लगा रहे हैं बीजेपी के सांसद, नेता, मंत्री। सवाल उठता है क्या प्रधानमंत्री मोदी संसद में आएँगे? बार बार यही बात। और आखिर प्रधानमंत्री को डर किस बात का है? आखिर प्रधानमंत्री मोदी की चुप्पी क्यों? और ऐसे भी प्रधानमंत्री मोदी भाषणों के लिए विख्यात है, लंबे लंबे भाषण। अभी 15 अगस्त आ रहा है, हो सकता है 80-90 मिनट का भाषण दे, हो सकता है रिकॉर्ड ही तोड़ दे इस बार 15 अगस्त को, 100 मिनट का भाषण दे दे, सवा सौ मिनट का दे दे, डेढ़ सौ मिनट का दे दे, बोलना ही तो है। तो जो प्रधानमंत्री बोलने के लिए मशहूर है, जो प्रधानमंत्री पूरी दुनिया में अपने भाषण देने के लिए मशहूर है, जो प्रधानमंत्री हर चुनाव में दर्जनों रैलियां करते हैं, जो प्रधानमंत्री वाकपटुता के लिए माहिर माने जाते हैं, यह अलग बात है कि कई बार टेलीप्रॉम्प्टर पर लिख, लिखी हुई स्पीच पढ़ते हैं, लेकिन ऐसे भी बोलते हैं, वो प्रधानमंत्री, वाचाल प्रधानमंत्री, वाकपटु प्रधानमंत्री, जुबानी जमा खर्च में महारत हासिल रखने वाला प्रधानमंत्री बोल क्यों नहीं रहे, क्यों चुप थे और क्यों नहीं संसद में बोलना चाहिए? आप एक नागरिक के तौर पर सोचिएगा कि अगर विपक्षी दल कह रहे हैं कि मणिपुर में आकर आप जवाब दीजिए, बयान दीजिए, तो क्या यह गलत है? क्या आप नहीं जानना चाहते हैं कि क्यों नाकामी हुई 80 दिन तक? क्या आप नहीं जानना चाहते हैं कि मणिपुर में महिलाओं के साथ ऐसी दरिंदगी, माताओं बहनों के साथ? क्या आप नहीं जानना चाहते हैं कि करगिल का एक सैनिक, एक फौजी जिसने देश की सरहद की हिफाजत के लिए जान की बाजी लगाई, दुश्मनों की गोलियों के सामने डटकर खड़ा रहा, वो फौजी कह रहा है कि अपनी पत्नी और परिवार की इज्जत की हिफाजत नहीं कर सका? कोई स्वतंत्रता सेनानी, उसका परिवार इन आतताइयों के का शिकार होता है। अभी एक तस्वीर 2 दिन से आ रही है, बीजेपी का एक विधायक, 3 बार के चुने हुए विधायक, मुख्यमंत्री के करीबी माने जाते हैं, लेकिन कुकी जनजाति के, उनके साथ ऐसी ज्यादती हुई कि चल फिर नहीं सकते, अस्पताल में है, इम्फाल नहीं जा सकते, पैर की हड्डियाँ टूटी है, खा नहीं पा रहे हैं, बेड से बैठ नहीं पा रहे, बेड पर बैठ नहीं पा रहे, उनकी तस्वीर है 2 दिन से। तो ये कौन जिम्मेदार है भाई?
इसकी ज़िम्मेदारी कोई लेगा? या एन वीरेंद्र सिंह जो मुख्यमंत्री हैं, वो प्रधानमंत्री मोदी की छत्र छाया में कुछ भी होता रहेगा और उसके बाद वो कायम रहेंगे? और प्रधानमंत्री मोदी सिर्फ़ इसलिए क्योंकि इतने दिन तक ये बात उस तरह से बाहर आई नहीं है, आई तो कान में तेल डालकर सब सोए रहे। क्या बीजेपी आज अगर विपक्ष में होती तो आपको अंदाज़ा है कि बीजेपी क्या करती? हमने वो दिन देखे हैं, हमने वो दिन देखे हैं जब सुषमा स्वराज और अरुण जेटली नेतृत्व करते थे राज्यसभा और लोकसभा में। हमने वो तेवर देखे हैं, संसद को न चलते हुए देखा है, सरकार को फंसते हुए देखा है, सरकार को मजबूर देखा है। हमने वो दिन भी देखा है जब प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह थे, निर्भया के मामले में शर्मिंदगी से नजरें नीची करके बयान दिया था, देश से माफी मांगी थी। हमने वो दिन भी देखा है और ये दिन भी देख रहे हैं जब प्रधानमंत्री मोदी पूरे गुरूर अहंकार के साथ आते हैं। अठहत्तर दिन बाद संसद में अपने आठ मिनट के भाषण में शुरुआत साबन और डबल साबन से करते हैं और आखिर में चंद सेकंड मणिपुर पर खर्च करके निकल जाते हैं और विपक्षी दल अब रात भर बैठे हैं, उन्हें एक सांसद को निकाल दिया, क्या पता कि अब आज चार को और सस्पेंड कर दें, क्या पता दस को और सस्पेंड कर दें, क्या पता वो जो सत्ताईस राज्यसभा के सदस्यों ने जो रूल 267 के तहत संसद में चर्चा की अर्जी लगाई है उनमें से आज कोई खड़ा हो उसको सस्पेंड कर दे। निकालो, जो बोलेगा उसको निकालो, जो संसद में शोर करे निकालो, जो संसद में बेल में जाए सरकार से सवाल करे या कहे कि इस पर चर्चा करो, प्रधानमंत्री को बोलो उसको निकालो, एक एक करके निकालो। कितने को निकालेंगे आप? और ये निकालना स्वस्थ लोकतंत्र की निशानी है। और अगर आप यही कहते हैं तो वो तस्वीर हमें याद है जब प्रधानमंत्री मोदी 2014 में चुनकर आए थे, साष्टांग दंडवत होकर संसद की सीढ़ियों को उन्होंने प्रणाम किया था। हमें हर भाषण वो याद है जब लोकतंत्र और लोकतंत्र के मंदिर की दुहाई देते हैं। लोकतंत्र और लोकतंत्र की मंदिर की प्रतिष्ठा तभी बचेगी प्रधानमंत्री जी जब विपक्ष भी मजबूत रहेगा, जब विपक्ष की आवाज को कुचलने की कोशिशें नहीं होगी, जब विपक्षी सांसद को सिर्फ इस बिना पर कि उन्होंने वेल में जाकर कुछ सवाल उठाए और कहा कि चर्चा कब होगी उसे पूरे सत्र के लिए निकाल दिया जाए, वो तो बहाना था। दरअसल डर था कि आने वाले दिनों में अगर प्रधानमंत्री संसद में आए तो उन्हें ऐसे नारों का सामना न करना पड़े। हमने उस संसद में हंगामा देखा है, हमने उस संसद में पर्चे फाड़े जाते देखे, हमने उस संसद में हर वो चीज देखी है जिस पर बहुत सवाल उठाए उठे हैं कि संसद में क्या हो रहा है। तब विपक्ष में बीजेपी थी, बाकी दल थे। आज चूँकि बीजेपी की सत्ता है, चूँकि मोदी की सत्ता है, इसलिए दो चार सांसद या एक सांसद जाकर अगर कहता है, कोई बहस करता है, जिरह करता है, अपनी आवाज बुलंद करता है, तो आप उसे बाहर कर देंगे। सोचिएगा दर्शक, आपसे कह रहा हूं, फिलहाल इस वीडियो को खत्म करता हूं इसी सवाल के साथ कि कब तक भागेंगे मोदी, कब तक सवालों से मुँह चुराएँगे मोदी, कब जवाब देंगे मोदी, क्योंकि यह बहुत बड़ा सवाल है और इस सवाल का जवाब संसद के सदन में, संसद के फ्लोर पर प्रधानमंत्री मोदी को देना चाहिए। मणिपुर में फेल क्यों हुई सरकार, मणिपुर में स्थितियों को संभालने में नाकाम क्यों रहे प्रधानमंत्री मोदी। और आखिर में गौहर रजा का की चंद लाइनें हैं, वो लाइनें आपको बहुत आपके भीतर तक तकलीफ देगी, सुनिएगा।
मणिपुर एक नज्म, सरासर झूठ है ये, सरासर झूठ है। तुम बेखबर थे, तुम्हें सब कुछ पता था, मणिपुर जल रहा था और तुम खामोश थे, चुप थे। ये खामोशी तुम्हारी सियासत का हुनर पहचानती है। ये सीना पीट कर वहशी दरिंदों की तरह से खून पीना जानती है। इसे मालूम है कब आग लगवानी है बस्ती में, इसे मालूम है वहशी दरिंदों को कहाँ तक छूट देनी है, इसे मालूम है कब तक बरहना औरतों को देखकर खामोश रहना है, इसे मालूम है कब आंख से आंसू के धारों को निकलना है। तुम्हारी ये अदाकारी कि जिस पर नाज है तुमको, न तुमको बचाएगी। तुम्हारी ये अदाकारी कि जिस पर नाज है तुमको, न अब तुमको बचाएगी, न ये उनको बचाएगी कि जिनके हाथ तुमने मुल्क की इज्जत को बेचा है। तुम्हारी ये अदाकारी सियासत के खुले बाजार में अब बिक नहीं सकती। हदें जब पार हो जाएं, वतन की आंख में आंसू हो जब शर्मिंदगी के, तो गुस्सा फट निकलता है। डरो उस वक्त से, डरो उस वक्त से जब वतन की औरतें उठकर तुम्हें उरियां करेंगी, तुम्हारी इस अदाकारी का पर्दा फाड़ देंगी। कोई बच्चा कहेगा, कोई बच्चा कहेगा, बताओ माँ, यही राजा है ना जिसको किसी बुनकर ने सबके सामने नंगा किया था। कोई बच्चा कहेगा, बताओ माँ, यही राजा है ना जिसको किसी बुनकर ने सबके सामने नंगा किया था।
सुन लिया आपने, आ, एक राजा के नंगा होने की कहानी का उन्होंने जिक्र किया अपनी, अपने अंदाज में, अपने शब्दों में, उस पर फिर कभी। लेकिन एक तकलीफ है, एक शायर, एक कवि, एक संवेदनशील इंसान इसी तरह से रिएक्ट करता है अपने अंदाज में, जो उसका हुनर है, उस हुनर के ज़रिए जो गौहर रज़ा साहब ने किया, इमरान प्रताप गढ़ी को भी सुना। लेकिन क्या प्रधानमंत्री मोदी आखिर में इस वीडियो को ख़त्म करते हुए संसद में आएंगे? उन्होंने तीन चार लाइनें मणिपुर पर बोली, जिसमें उन्होंने बोली, कहा कि मेरा हृदय क्रोध और दुख से भरा हुआ है। वो क्रोध नहीं दिखा, वो दुख नहीं दिखा। वो दिखा तो sanjay singh जैसे लोगों को निकालने के लिए और आगे भी दिखेगा, लेकिन वो दुख अगर दिखा होता, वो दुख अगर होता और इतनी तकलीफ में प्रधानमंत्री होते तो दुनिया भर की सैर करते हुए मणिपुर को नजरअंदाज नहीं कर रहे होते और मणिपुर में ऐसी स्थितियां नहीं होती। पांच हजार घर जलना मामूली बात है क्या? पचास हजार लोगों का शिविरों में रहना मामूली बात है क्या? डेढ़ सौ से दो सौ लोगों का मारा जाना इस तरह से दरिंदगी बर्बरता के साथ मामूली बात है क्या? महिलाओं के साथ गैंग रेप, उन्हें नग्न सड़कों पर घुमाया जाना, भा उनके पिता और भाई की हत्या कर देना क्योंकि वो अपनी बेटी या बहन की आबरू बचाना चाहते थे, वैसी तस्वीरें देखना ये मामूली बात है क्या? इससे बड़ा दुख क्या होगा इस देश के लिए कि इस देश में मणिपुर में, जो दिल्ली से तेईस सौ किलोमीटर दूर है, हमारे भारत का, हमारे देश का, हमारे मुल्क का हिस्सा है, वहां आग लगी है, वहां लोग पनाह ले रहे हैं, भाग रहे हैं, घर छोड़कर भाग रहे हैं, उनके सीने पर गोलियां दागी जा रही हैं, बर्बरता की सारी सीमाएं पार हो रही हैं। लेकिन प्रधानमंत्री मोदी कहते हैं कि हम संसद में बयान नहीं देंगे। कहते हैं मतलब कहा नहीं, मतलब यही है। Amit Shah कहते हैं सब राजनीति कर रहे हैं। अनुराग ठाकुर केंद्रीय मंत्री कहते हैं, बीजेपी के नेता कहते हैं विपक्ष राजनीति कर रहा है। क्या यह राजनीति है? और अगर यही राजनीति है तो यह राजनीति विपक्ष को करनी चाहिए और ऐसे ही करनी चाहिए जैसे विपक्ष कर रहा है। पूरी रात संसद के परिसर में बैठकर विपक्ष के सभी सांसदों को, INDIA नाम के उस मोर्चे के सभी सांसदों को पूरी रात संसद में बैठना चाहिए। संसद से निकलना ही नहीं चाहिए। अगर एक सांसद को निकाला जाता है, दो को निकाला जाता है, तीन को निकाला जाता है, सस्पेंड किया जाता है, चाहे लोकसभा से चाहे राज्यसभा से, होना यही चाहिए। सौ डेढ़ सौ सांसद एकजुटता दिखाते हुए वही गांधी की मूर्ति के सामने बैठे रहें, एक दिन नहीं तब तक बैठे रहें जब तक सत्र न खत्म हो जाए, जब तक उन्हें सत्र खत्म होने के बाद वहां से जाने को मजबूर न किया जाए, तब तक वहीं बैठे रहें। यह एकजुटता इस वक्त जरूरी है देश के लिए, समाज के लिए, मणिपुर के लोगों के लिए, उन बहनों के लिए, उन माताओं के लिए जिनके साथ नाइंसाफी नहीं हो रही है, जिनके साथ बर्बरता हो रही है, जिनके साथ राक्षसी प्रवृत्ति के लोग न जाने क्या-क्या कर रहे हैं। हम सोचकर हिल सकते हैं, प्रधानमंत्री बोलकर बच सकते हैं कि हमारा हृदय दुख और आक्रोश से भरा हुआ है, और उसके बाद चुप्पी साधते हैं। अठहत्तर दिन की पहले की चुप्पी और अब की चुप्पी। तो फर्ज बनता है INDIA नाम के इस मोर्चे के विपक्षी दलों का क्या बैठिए, खूंटा गाड़ कर बैठिए उसी संसद में। आपको निकाला जाएगा राज्यसभा से, सस्पेंड किया जाएगा, आपको सस्पेंड किया जाएगा लोकसभा से, आपको स्पीकर बाहर निकाल सकते हैं, आपको राज्यसभा के सभापति उपराष्ट्रपति बाहर निकाल सकते हैं, आपको सत्ता पक्ष की तरफ से किसी प्रस्ताव के तहत बाहर निकाला जा सकता है, आपको मार्शल बाहर निकाल सकते हैं, आपको संसद से उठाकर बाहर फेंका जा सकता है, लेकिन परिसर में गांधी जी की मूर्ति है।
वहाँ तो आप बैठ सकते हैं। और ये रस्म अदायगी विपक्ष के नेता आप मत करिएगा एक दो दिन, आप तब तक बैठिए जब तक मणिपुर की स्थिति न सुधरे, जब तक ये नहीं लगे कि प्रधानमंत्री मुख्यमंत्री को निकालते हैं वहाँ से, राष्ट्रपति शासन लागू करते हैं, चाहे सेंटर का सीधा दखल होता है 365 या 356 के तहत, तब तक आप बैठिए, तब तक आप बैठिए जब तक प्रधानमंत्री शर्मिंदा हो और मणिपुर के लोगों की हिफाजत की गारंटी दें। और गारंटी सिर्फ जुबानी नहीं, गारंटी दिखनी चाहिए, अमल होनी चाहिए। प्रधानमंत्री ने तो तब भी दुख और आक्रोश व्यक्त किया। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि आप एक्शन लीजिए वरना हम एक्शन लेंगे। लेकिन क्या एक्शन है कि अभी भी वहाँ पर गोलियाँ चल रही है। अभी दो दिन की परसों रात की तस्वीर हमने दिखाई, जो चैनल के और प्रिंट के रिपोर्टर गए हुए हैं, वो दिखा रहे फायरिंग हो रही है, हत्याएँ हो रही है, हथियारबंद दस्ते दोनों तरफ से मोर्चेबंदी कर रहे हैं। ये स्थितियाँ अगर ऐसी बिगड़ी, जिम्मेदारी कौन लेगा? जब सरकार आपकी मणिपुर में नहीं थी तब तो आप वहाँ भाषण देते थे, बड़ी-बड़ी बातें करते थे, हुंकार भरते थे। और अब जब आपकी सरकार है, डबल इंजन की सरकार है, वहाँ भी यहाँ भी विश्वगुरु है, छप्पन इंच का सीना है, Amit Shah है, चाणक्य है, सब कुछ है आपके पास, आर्मी है, पैरामिलिट्री फोर्स है, आप हैं, आपकी रणनीति है। तो फिर अगर फेल हुए आप तो जिम्मेदारी किसकी है? तो विपक्ष के नेताओं, यह वक्त है कि आप राजनीति अगर इसे कहते हैं बीजेपी के लोग, तो आप ये राजनीति करिए, यही राजनीति है, क्योंकि इंसाफ चाहिए, क्योंकि ना इंसाफी रुकनी चाहिए, क्योंकि सरकार को समझ में आना चाहिए कि आप 80 दिन 76 दिन तक मणिपुर के हालात पर पर्दा डालकर, मणिपुर के मुद्दे पर चुप्पी साध कर, मणिपुर में जो हो रहा उसे छिपा कर, मणिपुर में जो हो रहा उसे नजरअंदाज करके, पूरी दुनिया की सैर करते हुए, जो बाइडेन के साथ डिनर और लंच करते हुए, इजिप्ट में क्या बोले, सब कुछ देखते हुए, करते हुए, पिरामिड देखते हुए आप बच नहीं सकते। आपको गर्व, गुरूर, अहंकार है कि आपके तीन सौ तीन सौ से ज्यादा सांसद हैं। आपको गुरूर है कि आपके एक दर्जन राज्यों से ज्यादा राज्यों में आपकी सरकारें हैं। आपको गर्व, गुरूर, अहंकार है कि देश में 20 करोड़ 22 करोड़ वोटर आपके साथ हैं। लेकिन यह गर्व और गुरूर के बाद एक हकीकत यह भी है कि 55% लोगों ने एनडीए को वोट नहीं दिया था। एक हकीकत यह भी है कि 67% लोगों ने बीजेपी को वोट नहीं दिया था। और एक हकीकत यह भी है कि बीजेपी के जो वोटर हैं वो भी आज शर्मिंदा होंगे। उस शर्मिंदगी को पहचानिए प्रधानमंत्री मोदी जी, और संसद आइए, अपना पक्ष रखिए। हम भी सुनना चाहते हैं, नागरिक के तौर पर, पत्रकार के तौर पर, इस मुल्क के संजीदा और संवेदनशील इंसान के तौर पर क्या पक्ष है आपका? क्या बोलते हैं संसद में आकर, क्या कहते हैं? कायदे से होना तो यह चाहिए था प्रधानमंत्री मोदी जी कि आपको शर्मिंदा होकर संसद में हाथ जोड़कर देश के सामने माफी मांगते हुए आपको कहना चाहिए कि चूक हुई, हमने मणिपुर की स्थितियों को समझा नहीं, चूक हुई कि हम मणिपुर में हिंसा को रोक नहीं पाए, चूक हुई कि उन माताओं और बहनों के साथ दरिंदगी हुई, चूक हुई कि नग्न करके महिलाओं को यूं मणिपुर में घुमा दिया गया, चूक हुई कि 4 मई को मणिपुर में महिलाओं के साथ दरिंदगी हुई, 18 मई को एफआईआर और उसके बाद 19 जुलाई तक हम कुछ कर नहीं पाए। गिरफ्तारी तब की जब वो वीडियो वायरल हुआ, गिरफ्तारी तब की जब सुप्रीम कोर्ट का हंटर चला, गिरफ्तारी तब की जब मुंह छिपाने के लिए आपके पास जगह नहीं थी, ना आपके पास ना आपके मुख्यमंत्री के पास। चूक हुई, वरना कोई वजह नहीं थी कि 4 मई की घटना हो, नग्नता और हिंसा की, नग्न होके करके परेड कराने की, 18 मई को एफआईआर हो जाए और उसके बाद गिरफ्तारी में इतने हफ्ते लग जाए। मानिए कि आपसे चूक हुई और शर्मिंदा होकर देश से माफी मांगिए। और उसी लोकतंत्र के मंदिर में, जिस मंदिर के सामने सीढ़ियों पर 2014 में जीत के आने के बाद आप सीढ़ियों पर लेटकर साष्टांग जमीन पर लेटकर आपने प्रणाम किया था, जिस मिट्टी को, जिस सीढ़ी को, जिस मंदिर को, उसी मंदिर की प्रतिष्ठा इसी में है कि आप उस मंदिर में आइए प्रधानमंत्री जी और वहां से देश को संबोधित करिए, लेकिन अहंकार और गर्व के गुरूर के साथ नहीं, 56 इंच के सीने के विश्व गुरु वाले अंदाज में नहीं, झुकी नजरों के साथ, तकलीफ के साथ, दुख के साथ, ग्लानि के साथ और इस आत्मबोध के साथ कि हां, चूक सबसे होती है, हमसे भी हो गई, हमें माफ करिए और हम गारंटी देते हैं। गारंटी तो आप वैसे अजीत पवार के मामले में भी दी थी और वो उस गारंटी का हसर हमने देखा, वैसी गारंटी नहीं मोदी जी। आप कहिए कि हम गारंटी देते हैं कि मणिपुर के हालात को सुधारेंगे, Amit Shah को हम मणिपुर भेज रहे हैं, वो 10 दिन मणिपुर में बैठेंगे और मैं जाऊंगा, जो आप चाहेंगे, जैसे आप चाहते हैं हम लोग मिल बैठ के बात करते हैं और सर्वदलीय बैठक आप बुलाइए प्रधानमंत्री मोदी जी, सबकी सुनिए, सुनिए सबकी। ये नहीं कि sanjay singh को निकाल दिया, आज एक दर्जन को और निकाल देंगे, कल लोकसभा से किसी को निकाल देंगे। कब तक निकालेंगे प्रधानमंत्री मोदी जी? क्या यह समस्या का समाधान है? अहंकार के पहाड़ पर, गुरूर के एवरेस्ट पर आप रह सकते हैं, लेकिन हमेशा वक्त एक सा नहीं होता। वक्त सबका आता है, वक्त सबका जाता है, देश अपनी जगह रहेगा। मणिपुर के जख्म पर मरहम की जरूरत है।
वो मरहम आप लगा सकते हैं, लेकिन झुकी नजरों से, आत्मबोध के साथ, आत्मग्लानि के एहसास के साथ, अपनी गलती को कबूल करने की उदारता के साथ, और सबसे बड़ी बात सहनशीलता के साथ कि अब मुझे सबकी सुननी है, सबसे संवाद कायम करना है। और मणिपुर में कुकी जनजाति के साथ जो नाइंसाफी हुई, या Meitei जनजाति के साथ, या Meitei के लोगों के साथ अगर कुछ हुआ, जिसके साथ भी हुआ, इधर के लोग मारे गए, उधर के लोग मारे गए, वो ना हो, ये जिम्मेदारी आपकी है प्रधानमंत्री मोदी जी। फिलहाल इस वीडियो को खत्म करता हूं। जब तक आप चुप रहेंगे तब तक हम तो बोलेंगे, और जब आप बोलेंगे तब भी हम बोलेंगे कि आपको क्या बोलना चाहिए था, आपने क्या नहीं बोला। और इस बार बोलने की बात नहीं है, आगे भी बहुत बार आप चुप्पी साधेंगे। आपने चुप्पी तो तब भी साध ली थी जब कोविड काल में, कोरोना काल में हर रोज सैकड़ों मौतें हो रही थी, अस्पतालों के बाहर लाशों का अंबार लगा था, हॉस्पिटल में ऑक्सीजन नहीं था, गंगा के किनारे चिताएं जल रही थी, शमशान घाटों पर डेड बॉडी जलाने के लिए जगह नहीं थी, लकड़ियां कम पड़ गई थी, तब भी आप चुप थे। पता नहीं किस खोह में तब भी चले गए थे प्रधानमंत्री मोदी जी, जैसे देश में कुछ हो ही नहीं रहा हो, तबाही मची थी। हमने अपने परिजन खोए, अपने करीबी दोस्तों को, रिश्तेदारों को खोया। चुप्पी तब भी हमने आपकी देखी थी। जब हालात नॉर्मल होने लगे तो विश्वगुरु की तरह आप बाहर आ गए, वैक्सीन गुरु की तरह आप बाहर आ गए, और पूरे देश में आपके मुख्यमंत्रियों ने thank you Modi ji, thank you Modi ji, thank you Modi ji के बैनर और पोस्टर लगा दिए। और जब लोग मर रहे थे तो उसके लिए हम किसको शुक्रिया अदा करें मोदी जी? तब भी तो आपको कहा जा सकता है thank you Modi ji. क्या आप मौन धारण करके बैठे रहे, बड़ी बड़ी बातें करते रहे, और उसके बाद हजारों लोग अस्पतालों के बाहर और भीतर बिलखते रहे, उसके लिए भी आपको कहें thank you Modi ji. आपने देश को उस हाल में छोड़ दिया, हालात सामान्य हुए, आप बाहर आए दड़बे से, खो से। आपको हमने तब भी देखा था जब गलवान में भारतीय सैनिक और चीनी सैनिकों के बीच भिड़ंत में 20 जवानों की शहादत हुई। उस शहादत के बाद जब यह कहा गया कि वहां चीनी सैनिक घुसा है, आपने तब भी डायलॉग दिया था, ना कोई घुसा है ना कोई घुसाया है। हकीकत क्या थी प्रधानमंत्री मोदी जी? आज भी कुछ इलाकों में चीनी सेनाएं हैं एलएसी के पास, लेकिन चलिए उसमें नहीं जाते हैं, फिलहाल मणिपुर पर आइए प्रधानमंत्री जी, बोलिए प्रधानमंत्री जी। फिलहाल इस वीडियो को तकलीफ के साथ खत्म करता हूं। गुस्सा और आक्रोश मेरे भीतर भी है, लेकिन मैं कुछ कर नहीं सकता हूं, सिर्फ अपनी बात कर सकता हूं। आप कुछ कर सकते हैं प्रधानमंत्री मोदी जी। सत्ता आपके पास है, ताकत आपके पास है, संसाधन आपके पास है, तंत्र आपके पास है। नमस्कार।